हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया बढ़िया रहने चाहिए और जो है एंटरटेनमेंट में कोई कमी नहीं आनी चाहिए। आप चाहे शो आपको बोर लगे तो भैया अब आपको ऐसा नहीं है कि उसे ही देखते रहना है, बहुत सारे चैनल हैं, आप किसी को भी जो है ऑन कर सकते हैं। अगर आप उनसे भी सबसे बोर हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं पब्लिक में और भी ऐसे हैं जो बोर हो रहे हैं, तो इसीलिए वो शो बंद होते हैं और नए शो आ जाते हैं। तो ऐसे में एक नहीं, दो नहीं, तीन शो के प्रोमो आपको इसी महीने में देखने को मिलने वाले हैं। और ऐसे में भाई वो कौन-कौन से शो की घंटी बजाने वाले हैं या कौन से शो को रिप्लेस करने वाले हैं, ये तो जो है भैया धीरे-धीरे ही न्यूज़ आएगी। एक शो का प्रोमो आपने देख लिया है fltu का, जिसने रिप्लेस कर दिया है आपका बन्नी चाऊ होम डिलीवरी को। भाई प्रोमो फैंस को ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा है, लेकिन जो सेकंड प्रोमो आया है फैंस को कंफ्यूजन कर दिया है कि लड़का शादीशुदा है और फिर इस लड़की को इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है fltu नाम की लड़की को। तो ऐसे में ये boy producion का शो है, तो उनके शो हमेशा कंफ्यूजन कर जाते हैं और ऐसे कंफ्यूजन में जो है ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है तो टीआरपी नहीं निकल पाती। जब प्रोमो से ही कंफ्यूजन शुरू हो चुका है तो भैया शो में कंफ्यूजन ना हो। अब ये शो कब से शुरू हो रहा है? ये नेक्स्ट मंथ से शुरू हो रहा है, सेकेंड नवंबर से। अब बात आती है दूसरे बडे शॊ की, जिसकी चर्चाएं शुरू हो चुकी है, प्रोमो शूट हो चुका है और नाम भी दे चुके हैं और बात करें कास्ट भी बता चुके हैं। और जो है प्रोमो स्टार प्लस कब लॉन्च करेगा, दिवाली के बाद उन्होंने बोल दिया है, यानी कि नेक्स्ट वीक वो प्रोमो लॉन्च करने वाले हैं। और जो है उसका नाम है भैया प्यारा सा gum hai kissi kay piyar के प्रोडक्शन से ही निकल के आया है, teri meri dhoyaan. तो ऐसे में जो है तेरी मेरी दूरियां, तो ऐसे में जो ये शो है ये गुम जैसा ही नज़र आने वाला है। पहले ही गुम को झेल रहे हैं, लेकिन गुम टीआरपी भी दे रहा है। तो ऐसे में गुम के प्रोडक्शन जो हैं प्रोमो तैयार कर चुके हैं और जो है स्टार प्लस को दे चुके हैं। ऐसे में जो है teri meri dhoyaan का प्रोमो नेक्स्ट वीक आपको टीवी पर नज़र आ जाएगा। और ये शो किसे रिप्लेस करने वाला है? ये पांड्या स्टोर को रिप्लेस करने वाला है। अगर आप पांड्या को पसंद करते हैं तो please watch on TV with ad. अगर टीआरपी अच्छी होगी तो किसी के बाप में दम नहीं है कि आपका शो हटा देगा। अब बात आती है तीसरे बडे शॊ की। भाई mehdi hai rachne wali शो देखा है आपने? उन्हीं के प्रोडक्शन जो है एक प्यारा सा शो फिर ला रहे हैं। भाई इस बार उन्हें टाइमिंग अच्छी मिल जाए। अगर टाइमिंग अच्छी नहीं मिली ना, यकीन मानो यार, जैसे mehdi hai rachne wali को फैंस ने सपोर्ट नहीं किया, उस वक्त उस पर रश ही नहीं पहुंच पाता था, तो कहीं उस शो का भी ऐसा ना हो जाए। लेकिन वैसे उन्होंने डिमांड की है कि मुझे बेस्ट टाइमिंग चाहिए।
उन्होंने अपनी कास्ट की कल डिटेल दे दी है। अगर आपको कास्ट के बारे में जानना है तो कमेंट कर देना, मैं उसकी एक अलग से क्लिप बना दूंगी। अभी उन्होंने शो का नाम नहीं बताया है, यानी कि sandeep sickand mehdi hai rachne wali के प्रोडक्शन एक नया शो ला रहे हैं और जिसमें sai ketan rao ही नज़र आने वाले हैं। आपके प्यारे साई, यानी कि भाई इन्हें तो जो है मेहंदी में बहुत प्यार मिला है। तो जो है बाकी कास्ट अगर जानना चाहते हैं, जैसे मैंने आपसे कहा है, कमेंट कर देना, मैं उसकी क्लिप बना दूंगी। तो ये शो जो है बेस्ट टाइमिंग मांग रहा है, तो बेस्ट टाइमिंग में जो है आपका इमली और ये रिश्ता को चैलेंज दिया हुआ है। जो डगमगा जाएगा समझ जाना भैया, उसी ही वो टाइमिंग मिल जाएगी sandeep sickand को। तो ऐसे में तीन नए शो जो हैं इसी साल शुरू होने वाले हैं और इसी महीने प्रोमो भी आने वाले हैं। तो भाई आप कितने एक्साइटेड हैं अपने नए शो को लेकर और कितने उदास हैं और कितने गम में आ गए हैं अपने शो को ऑफ ईयर होते हुए, तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।